जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित Prakash Joshi, स्वागत है मेरे YouTube channel, Facebook channel AstroAaj में। मित्रों आज हम चर्चा कर रहे हैं कर्क राशि यानी कैंसर के मई के मंथली राशिफल के बारे में कि कर्क राशि की मई महीने में कैसी होगी धन की, स्वास्थ्य की, परिवार की, दाम्पत्य की, प्रेम की स्थिति, नौकरी की स्थिति और साथ ही साथ उनके रिलेशनशिप की स्थिति, व्यापार की स्थिति इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। और सबसे पहले हम चर्चा करते हैं ग्रह गोचर के बारे में, क्योंकि अप्रैल के महीने यानी पिछले महीने नौ के नौ ग्रहों ने इतिहास रचा है। एक महीने में नौ ग्रहों का राशि परिवर्तन हुआ है जो कि इतिहास में लिखा जाएगा, जिसका प्रभाव दो ग्रहों का प्रभाव कर्क राशि पे पड़ेगा। सबसे पहले उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। पहला अगर देखा जाए उनतीस अप्रैल 2022 में शनि कुंभ राशि में उन्होंने राशि परिवर्तन किया है, जिससे कि आपकी यानी कर्क राशि वालों की अष्टम ढैया शुरू हो गई है। और ऐसे में क्या होगा, कर्क राशि वालों को सावधानी रखनी है, बुरी लत में बढ़ावा होगा। और ख़ासकर अगर आप युवा हैं यानी कि आपकी उम्र 18 से लेकर और 40 की उम्र है तो बुरी संगत में आप फंस सकते हैं या बुरी चीज़ों में आप आकर्षित हो सकते हैं। थोड़ा सावधानी रखिएगा, नहीं तो सावधानी हटी दुर्घटना घड़ी बहुत ज़्यादा संगति हो जाएंगे आप। दूसरी चीज़ जो शनि की ढैया में आपको ध्यान देना है, दाम्पत्य जीवन में देखा जाए प्रेमी प्रेमिका या पति पत्नी है, उनके रिलेशन के लिए ये कठिन समय रहेगा। यानी कि आप देखा जाएगा आपके अंदर प्यार प्रेम कितना है, आप कितना एक दूसरे को झेल सकते हैं, क्योंकि अभी तक सम परिस्थितियां थी, अब ये ढाई साल विषम परिस्थितियां आपके रिलेशन के लिए। तो इसलिए पति पत्नी को एक दूसरे को समझ के चलना होगा, ये याद रखिएगा, नहीं तो रिलेशन टूट भी सकता है। और पार्टनर के स्वास्थ्य में भी हल्का फुल्का आप परेशानी देखेंगे इन ढाई साल में, मेंटल परेशानी देखेंगे। दूसरा, पेट संबंधी या इन्फेक्शन से संबंधित परेशानियां पार्टनर को रहेंगी। तीसरी चीज़ जो ये ढैया करती है, पहले मिथुन पे थी अब कर्क में आ गई है, कर्जा अधिक बढ़ जाता है। पार्टनरशिप बिल्कुल नहीं करनी है, नहीं तो पार्टनरशिप में धोखा होगा, शेयर में नुकसान होगा। अब शेयर में आपको निवेश नहीं करना है। किसी को धन उधार और भी बड़ा धन उधार बिल्कुल ढाई साल मत दीजिएगा, क्यों नहीं तो आपको ज़बरदस्त कर्जे के नीचे आप आ जाओगे, याद रखिएगा। साथ ही साथ आ, और किसी को आ, व्यापार के अंदर, अगर आप व्यापारी हैं तो व्यापार के अंदर भी बड़ा किसी को माल मत दीजिएगा या फिर बड़ा धन उधार या इन्वेस्ट व्यापार में मत कीजिएगा, नहीं तो आपको नुकसान होगा। आप आपको बूंद बूंद सागर बनता है ना, उस तरह की थ्योरी आपको अपनानी होगी। ये जो है ये शनि की ढैया का प्रभाव है। अगर आप सावधान रहेंगे तो शनि की ढैया का प्रभाव आप पे, कर्क राशि वालों पे ज़्यादा नहीं चल पाएगा, क्योंकि कर्क राशि ऐसी राशि होती है जो बहुत मेहनती राशि होती है। कर्क जैसे कहते हैं ना केकड़ा, केकड़ा क्या होता है, दिखता तो बड़ा आलसी है लेकिन वो बहुत ही जागृत होता है, याद रखिएगा, भांप लेता है दूर दूर की चीज़ें। तो इसी तरह से कर्क राशि वाले भी होते हैं और ढैया में आपको थोड़ा धैर्य रखना है। अब दूसरा जो ग्रह का परिवर्तन है वो है मीन राशि में गुरु जाने से पंचम दृष्टि कर्क राशि पे आ गई है, यानी कि कुछ पॉजिटिव लेके आ रही है मीन राशि, यानी कि संतान की चिंता आपकी दूर होगी। अगर संतान नहीं हो रही है तो संतान हो जाएगी। संतान बड़ी है, नौकरी नहीं लग रही है, या विद्या में संतान की दिक्कत है, विदेश ले जाना चाहते हैं, विदेश में सेटलमेंट नहीं है, वह संतान बुरी संगत में पड़ी हुई है, या संतान से संबंधित टोटल इशू आपके बृहस्पति देव की कृपा से सॉल्व होने वाले हैं, याद रखिएगा। साथ ही साथ विदेश संबंधी यात्रा या विदेश के आपके काम, चाहे वीज़ा के, परमानेंट के, जॉब के, आपके बनने वाले हैं, ये बृहस्पति के बदौलत आपके बनेंगे। शनि उसमें थोड़ा बहुत विघ्न डालेंगे, लेकिन आपका अल्टीमेटली ये काम बन जाएगा। इसी प्रकार से तीसरा जो फल बृहस्पति देंगे वो है कि परिवार के अंदर शादी, संतान और प्रॉपर्टी का योग, यानी कि परिवार में किसी की शादी होगी या किसी की संतान होगी या आप प्रॉपर्टी खरीदने वाले हैं, ये बृहस्पति देंगे। शनि इसमें थोड़ा सा विघ्न डालेंगे, थोड़ा सा क्लेश उत्पन्न करेंगे, लेकिन बृहस्पति देंगे ही देंगे। अब ज़्यादा डिटेल में अगर मित्रों डाल, डा, जानना है कि आप पे ढैया का क्या विशेष प्रभाव है, तो उसके लिए आपको seven two one zero one two four two eight nine इस पे आपको अपनी कुंडली मुझे दिखानी होगी। ये तो मैं जनरल प्रिडिक्शन बता रहा हूँ कर्क राशि की। अगर आपको डिटेल में अपनी ही कुंडली के बारे में जानना है, क्योंकि आपकी कुंडली के उच्च के नीच के ग्रह भी इस पर डिपेंड करेगा कि ढैया कितनी ज़्यादा ख़राब है या कितनी ज़्यादा मजबूत है या ढैया आप पे निष्प्रभाव है, तो इसके लिए आपको अपनी कुंडली दिखानी होगी। अब बात करते हैं मई में कर्क राशि के मासिक राशिफल के बारे में। सबसे पहले करते हैं स्वास्थ्य के बारे में। तो स्वास्थ्य में चंद्रमा बैठे हैं, तो एक तारीख से लेकर इकतीस तारीख तक देखा जाए पेट की इस महीने समस्या होगी, हाथ पैरों में हल्का फुल्का दर्द होगा, लेकिन चंद्रमा आपके लगन में बैठा है, संगीत का, खाना पकाने का शौक जागृत होगा, या तो खाना बहुत ज़्यादा खाने लगेंगे, मीठा खाने का मन करेगा क्योंकि चंद्रमा बैठा है, म्यूजिक सुनने का मन करेगा, गाना या मूवी देखने का मन करेगा, किसी चीज़ की वीडियो की लत आपको लग जाएगी। कुल मिला के ये कि चंद्रमा कला का कारक होता है, तो कला के बड़े शौकीन होने वाले हैं, शौकीन मिजाजी होने वाले हैं आप <laughs> मई के अंदर। इसी प्रकार से धन की स्थिति की बात करी जाए तो धन भाव के स्वामी है सूर्य। सूर्य इस वक्त राहु के साथ बैठे हैं, तो एक तारीख से लेकर पंद्रह मई तक आपकी धन हानि के योग बहुत प्रबल चल रहे हैं। या तो कहीं पर धन आपका चोरी हो सकता है, धन या कोई वस्तु टूट सकती है, कोई बिजली पे खर्चा आ सकता है, ऐसा योग नज़र आ रहा है। या गाड़ी चलाते हुए आपका कोई आपको भुगतान करना पड़ सकता है। तो कुल मिला के आपका धन हानि का योग पंद्रह तक हो रहा है। सोलह तारीख से तीस की बारे में बात करें तो तीस तारीख तक धन की स्थिति सामान्य रहेगी। परिवार भावों की बात करें तो परिवार भाव में केतु विराजमान है, तो एक तारीख से लेकर आठ मई तक देखा जाए तो किसी सदस्य को हल्की सी चोट, गुम चोट लग सकती है। बहुत ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, छोटी सी चोट, गुम चोट लग सकती है। नौ तारीख से लेकर इकतीस तारीख तक अगर देखा जाए परिवार के साथ में आप तीर्थ यात्रा करने वाले हैं या किसी शादी या समारोह में जाने वाले हैं, यानी कि ठीक हो जाएंगे, तो ऐसा योग बन रहा है। अब बात करते हैं संतान पक्ष की, तो एक तारीख से लेकर इकतीस मई तक देखा जाए तो संतान का और ख़ासकर बड़ी संतान का, अठारह प्लस संतान का वाहन, बिजली, मशीन या मोबाइल पे खर्चा आ रहा है, यानी कि अचानक ही खर्चा होगा, वाहन ख़राब हो जाएगा, मोबाइल हो सकता है चोरी हो जाए, टूट जाए, ऐसी स्थिति अब बन रही है। छोटी संतान का देखा जाए तो पेट की प्रॉब्लम रहेगी मई में और फोड़े फुंसी इन्फेक्शन की हल्की फुल्की समस्या रहेगी। अब बात कर लेते हैं नौकरी भाव के बारे में कि कर्क राशि का मई का महीना नौकरी के लिए कैसा है। देखिए, नौवें भाव में गुरु मई में बैठे हुए हैं, तो नौकरी में पद प्रमोशन के अच्छे योग बन रहे हैं। आपको बॉस से बात करनी चाहिए, ठीक है, आपको अप्लाई ज़रूर करना चाहिए। नए काम के योग भी बन रहे हैं, यानी कि आप कहीं पर भी अगर अप्लाई करते हैं तो नई नौकरी के आपके योग भी बनते हैं, नया प्रोजेक्ट आपको मिल सकता है। लेकिन स्थान परिवर्तन के भी योग नज़र आ रहे हैं, या तो इस नौकरी को चेंज करना पड़ेगा तब आपका भला होगा, ऐसा योग नज़र आ रहा है। और मित्रों के साथ में, ऑफिस कलीग के साथ में नदी पहाड़ों की यात्रा के योग भी मई में ही बन रहे हैं। तो कुल मिला के मई का महीना नौकरी वालों के लिए अच्छा है। अब बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की, खासकर पहले बात करते हैं प्रेमी प्रेमिका यानी लव कपल की, जिनकी अभी शादी नहीं हुई है, उनका देखा जाए तो उनका पार्टनर का चालान मई में कट सकता है। धन के हानि के योग हैं, यानी कि आपके पार्टनर को धन हानि होने वाली है मई के महीने में। पति पत्नी की अगर बात करें तो पार्टनर को इन्फेक्शन रहेगा, हाथ पैरों में दर्द की समस्या रहेगी, यानी हेल्थ से आपका पार्टनर बड़ा परेशान रहने वाला है। और पार्टनर के परिवार में भी किसी को चोट लग सकती है, ऐसा योग नज़र आ रहा है, या हल्का ऑपरेशन के, हल्की सर्जरी के योग पार्टनर के परिवार में भी किसी का बन रहा है, मई में ऐसा योग बन रहा है। अब बात कर लेते हैं व्यापारियों के बारे में, यानी कि जो कर्क राशि वाले फैक्ट्री चलाते हैं, अपना काम करते हैं, कंसल्टेंसी करते हैं, एक तारीख से लेकर इकतीस मई तक देखा जाए तो सूर्य के साथ में राहु का समागम है, यानी कि संपूर्ण महीना मान के चलो कर्क राशि वालों, सरकारी नोटिस आपको झेलना पड़ सकता है। काम में बाधा रहेगी, ऑर्डर कैंसिल रहेंगे, माथा पच्ची ज़्यादा रहेगी और किसी कोई व्यक्ति आपके साथ में विश्वासघात करेगा, ऐसा योग नज़र आ रहा है। तो कुल मिला के मई का महीना व्यापारियों के लिए, अपना जो काम करते हैं उनके लिए बड़ा संघर्षकारी रहने वाला है। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।